उधर assam के जोरहाट में भारी बारिश के बाद आई बाढ़ की वजह से लोगों के घरों में पानी जा पहुंचा है, जबकि सड़कें तालाब में तब्दील हो गई, जिसकी वजह से सड़कों पर नाव चल रही है। ब्रह्मपुत्र नदी का जलस्तर बढ़ने की वजह से टिकट काउंटर तक डूब गए हैं, लिहाजा प्रशासन ने एहतियात बरतते हुए ferry सेवा रोक दी है, जिससे लोगों को एक जगह से दूसरी जगह आने में मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है। नाव और ferry सेवा बंद होने की वजह से जो जहां था वहीं फंसा हुआ है। लोगों का कहना है कि निमाती घाट से माजुली जाने के लिए सैकड़ों लोग आते हैं, लेकिन पिछले एक हफ्ते से ferry बंद होने से उन्हें निराश होकर वापस लौटना पड़ रहा है। तो ब्रह्मपुत्र नदी के बढ़ते जलस्तर की वजह से जो आसपास के इलाके हैं वो बाढ़ की चपेट में है। assam की तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं जोरहाट की, जहां ferry सेवा को भी बंद कर दिया गया है। सैकड़ों लोग आते थे, लेकिन फिलहाल ferry सेवा को बंद करने से मुश्किलें खड़ी हो गई हैं।
पानी आज कम से कम चार रोज से हो रहा है। बारिश भी इधर में है और कोई गोरू गाय ये सब निकालना मुश्किल हो गया। सब दूर दूर जगह में बांध के रखा हुआ है। पूरा इधर इस साइड का पूरा का पूरा पानी है।
कितना कितना घर हुआ है यहाँ पे?
यहाँ कम से कम होगा सौ घर।
पानी भर रहा है, इसलिए ferry नहीं जा पा रहे।
नदी तो बहुत बड़ा हुआ बोल रहा है और ferry पाँच छः दिन से बंद है। हम माजुली जाने के लिए आए हुए थे, अभी तो बोल रहा है ये पानी बहुत बड़ा हुआ, ferry बंद है इधर।
assam के कामरूप में भारी बारिश से आई बाढ़ की वजह से जंगल में पानी भर गया है, जिससे वहां के हाथियों को काफी मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है। चारों तरफ पानी होने की वजह से हाथी वहां से निकलकर जंगल से होकर गुजरने वाले रेलवे ट्रैक पर चलते हुए देखे गए, जिससे आसपास के लोगों में दहशत फैल गई। जबकि हाथी सुरक्षित ठिकानों की तलाश में जंगलों को छोड़कर बाहर निकल आए, जिन्हें देखने के लिए लोगों की भीड़ इकट्ठा हो गई। तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं assam के कामरूप की, जहां पानी भरने से हाथी भी परेशान हैं। उधर मध्य प्रदेश के देवास में लोग अपनी जान जोखिम में डालकर रस्सी के सहारे पुल पार करने को मजबूर हैं। मामला मध्य प्रदेश सरकार के मंत्री सज्जन सिंह वर्मा के विधानसभा क्षेत्र का है। सोचिए, वहां पर कोई ध्यान नहीं दे रहा। अगर इस मामूली सी रस्सी के सहारे जा रहे लोग, पार कर रहे लोग अगर हादसे का शिकार होते हैं तो उसके लिए जिम्मेदार कौन होगा, ये बड़ा सवाल है। महिलाएं और बच्चों समेत गांव के तमाम लोग पतली रस्सी के सहारे नदी पार करने को मजबूर हैं। कंधे पर सामान लादकर पतली रस्सी पर फूंक फूंक कर कदम रखते हुए लोगों को देखकर हैरानी भी होती है। लेकिन गांव वालों का ये कहना है कि बारिश के दिनों में जब रास्तों में पानी भर जाता है तो वो रस्सी के सहारे ही नदी को पार करते हैं, क्योंकि इसके अलावा उनके पास कोई विकल्प भी नहीं।
तार से निकलते हैं खेती के कार्य के लिए।
क्यों निकलते?
रात में भी निकलते हैं, मोटर चालू करने जाते हैं तो इसी से जाते हैं। और ये डैम बना जब से यही समस्या है, रात में भी गिर जाते हैं। जो भी खेती का कार्य का सामान सभी तार से निकालते हैं,
तार के सहारे निकलते।
तार से। और रात में जिसको तैरना आता है वो निकलता है, तैरना नहीं आता वो रात में नहीं निकलता।
जब हम पूरा निरीक्षण कर लेंगे उसके बाद हम कोई निष्कर्ष पर पहुंचेंगे कि क्या आवश्यक है, क्या क्या होना चाहिए। डैम के कारण पानी भरा हुआ है और मैं मेरे को जो जानकारी मिली थी कि आगे से कहीं किसानों के खेत से रास्ता है तो उसको भी मैं देखने जा रहा हूँ। अगर वो रास्ता है तो किसानों से बात करके इन लोगों को बारिश तक के लिए रास्ता देने की बात करेंगे। और जहाँ जब जो यहाँ के इनकी समस्या का है, हमने ग्राम पंचायत से प्रस्ताव मंगा के कलेक्टर साहब के माध्यम से कार्रवाई के लिए भेज दी।
उत्तर प्रदेश में हो रही बारिश की वजह से वाराणसी में भी गंगा नदी उफान पर है और इसके चलते बनारस में गंगा किनारे बने घाट और मंदिर पानी में डूब गए। मंदिर में पानी भरने से मूर्तियां तक डूब गई। गंगा नदी में पानी बढ़ने से घाट किनारे बैठने वाले पुजारियों को भी दूसरी जगह शिफ्ट होना पड़ रहा है। उत्तर प्रदेश के बनारस की तस्वीरें आपके सामने। गंगा नदी भी उफान पर है क्योंकि उत्तर प्रदेश में भी बारिश लगातार हो रही है और इसके चलते नदियां उफान पर हैं। बनारस में गंगा नदी के उफान पर होने से जो किनारे से किनारे के जो घाट हैं वो पूरी तरह से डूबे हुए नजर आए। आलम यह रहा कि जो पुजारी हैं उनको भी यहां से शिफ्ट होना पड़ रहा है। ये देखिए, घाट आधे डूबे हुए दिखाई दिए। लगातार जलस्तर बढ़ रहा है वाराणसी में गंगा नदी में।
गंगा जी जो है इस बार बहुत तेज़ी से बढ़ी है। ये तीन दिन में आपका पाँच फुट साढ़े पाँच फुट तीन दिन में पानी आया है।
इस समय जो तीन चार सीढ़ी पानी बढ़ गई है, उससे लोगों को काफ़ी परेशानी और घाट के किनारे जो रहने वाले हैं, पंडित जी लोग हैं, यहाँ पे महात्मा लोग हैं, उन लोगों को खास तौर से प्रॉब्लम हो रही है। छोटे छोटे मंदिर जो घाट के किनारे बने हुए हैं वो अब गंगा में जो है समाहित होने के कगार पे हैं।
तो ये देखिए, साढ़े पांच फीट से ज्यादा जो पानी है वो बढ़ गया है। जलस्तर लगातार बढ़ रहा है वाराणसी में गंगा नदी में और इसके चलते जो घाट हैं वो डूब चुके हैं क्योंकि बताया जा रहा है कि जो तीन से चार सीढ़ियां हैं वो और डूब गई हैं, यानी जो सामान्य तौर पर पानी रहता है घाटों के आसपास उससे कहीं ज्यादा जलस्तर इस वक्त बढ़ गया है। तीन से चार सीढ़ियां डूब चुकी हैं जिसके चलते घाट डूब गए हैं और जो पुजारी यहां पर रहते थे अब उन्हें भी यहां से शिफ्ट होना पड़ रहा है। हालात ये पैदा हो गए हैं। उत्तर प्रदेश के बलिया में बीते कई दिनों से बारिश का सिलसिला बना हुआ है। कई गांव में बाढ़ जैसे हालात पैदा हो गए हैं। आलम यह है कि अस्पताल तक बाढ़ के पानी में डूबे नजर आए। अस्पताल में भरे पानी में ओ पी डी और महिला वार्ड तक डूब गया, जिससे मरीजों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। उत्तर प्रदेश के बलिया की तस्वीर, अस्पताल तक भी जा पहुंचा पानी। लगातार बारिश और बारिश के चलते मरीजों को भी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है।
पानी घुटने पर भरा हुआ है। इसकी वजह से जो है मरीज का आवागमन बाधित है। इसमें जो है दो सांप निकले हुए थे, एक गेहुअन या करेत लोग बता रहे थे, जिसे एक मारा गया, एक तो भाग गया, जिसे देखकर मरीजों में दहशत पैदा हो गई।
देश भर में मानसून के बादल जमकर बरस रहे हैं और बताया जा रहा है कि अगले दो दिन तक आसमान से जमकर आफत बरसेगी। मौसम विभाग की माने तो पंद्रह जुलाई यानी आज उत्तराखंड में कहीं कहीं बहुत तेज बारिश हो सकती है। असम, सिक्किम, बंगाल में कई जगह भारी बारिश के आसार हैं। पंजाब, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, चंडीगढ़ में भी बारिश हो सकती है, यह भी अनुमान जाहिर किया गया है। मौसम विभाग ने मछुआरों को समुद्र में नहीं जाने की सलाह दी है। उधर सोलह जुलाई के मौसम की अगर बात करें तो पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़ में तेज बारिश हो सकती है। इसके अलावा गोवा, तमिलनाडु, पुदुचेरी में तेज बारिश के आसार जताए गए हैं। पश्चिमी उत्तर प्रदेश, कर्नाटक के तटीय इलाकों में भी बरसात संभव है। वहीं अगर सत्रह जुलाई के मौसम की बात करें तो उत्तराखंड, पंजाब, यूपी में भारी से भारी बारिश हो सकती है, ये मौसम विभाग की तरफ से अलर्ट जारी किया गया है। उत्तरी हरियाणा, पश्चिमी यूपी में भी भारी बारिश का अनुमान जाहिर किया गया है। कोंकण, गोवा, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश में तेज बारिश संभव है। मौसम विभाग ने मछुआरों को समुद्र में नहीं जाने की सलाह जारी की है। बांग्लादेश में भी बाढ़ का जो कहर है वो लगातार देखने को मिल रहा है। यहां नदियों के उफान पर होने की वजह से कई इलाके पानी में डूबे दिखाई दिए। कमर तक पानी लोगों के दिखाई दे रहा है, यानी कमर तक पानी में लोगों को यहां से गुजरना पड़ रहा है। बाढ़ की वजह से लोग अपने घरों में कैद होकर रह गए हैं। बाढ़ के पानी में लोग ऊंची जगहों पर चूल्हा जलाकर खाना बनाने को मजबूर हैं। तो भारत बांग्लादेश बॉर्डर की तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं। बांग्लादेश में भी लगातार बारिश का सिलसिला बना हुआ है और यहाँ जो तीस्ता नदी है उसका जलस्तर बढ़ रहा है, जिसके चलते कई इलाके पानी में डूब चुके हैं। आलम यह कि ऊंची जगह पर लोग चूल्हा जलाकर खाना बनाने को मजबूर हैं, क्योंकि चारों तरफ पानी ही पानी है, उनके घरों तक पानी जा पहुंचा है।
बारिश का असर साफ तौर पर देखा जा सकता है और यहाँ पर हम मौजूद हैं भारत बांग्लादेश सीमा पर। तीस्ता नदी है ये। तीस्ता नदी ने जहां एक और भारत में यहाँ पर भारी तबाही लाई है नॉर्थ ईस्ट और बंगाल के हिस्सों में, तो इस तरीके से बांग्लादेश में भी ये नज़ारा देखा जा सकता है। ये नदी फिलहाल यहाँ पर खतरे के निशान से ऊपर ऊपर बह रही है और पानी का जो बहाव है, पानी पानी का बहाव वो आप साफ तौर पर देख सकते हैं कि कितना ज़्यादा यहाँ पर तेज है। और स्थानीय लोग हैं यहाँ पर, स्थानीय लोग यहाँ पर आए हैं और लगातार वो जो वाटर लेवल जो बढ़ रहा है उसको देखते हुए यहाँ पर उन्होंने अपने इंतजामात किए हैं। हालांकि हम इनसे कम्युनिकेट करने की कोशिश करते हैं। क्या पानी डेंजर लेवल पर है?
পানি তো কালকে এখান লেভেল ঠিকই ছিল, আজকে নিচ নিচ নিচে মানে কমতেছে পানিটা।
हम्म फिलहाल अभी इस नदी के बढ़ते जलस्तर को ये देख रहे हैं और यहाँ पर ये तीन दिनों तक बढ़ा था, लेकिन आज थोड़ा यहाँ पर घटा है। लेकिन लगातार इस पर लोग यहाँ पर स्थानीय लोग नज़र यहाँ पर बनाए हुए हैं और बढ़ते हुए जलस्तर को या फिर घटते हुए जलस्तर को उसी के हिसाब से वो इंतजाम कर रहे हैं। कैमरा पर्सन नकुल के साथ अमित पांडे, भारत बांग्लादेश सीमा, News18 India.
ISRO के सबसे बड़े अंतरिक्ष मिशन चंद्रयान टू को लॉन्चिंग से ठीक पहले रोक दिया गया। चंद्रयान टू की लॉन्चिंग का काउंटडाउन चल रहा था, लेकिन ठीक छप्पन मिनट चौबीस सेकंड।